अगर किराया जमान नहीं किया वो जल्दी निकाले जाओगे इसका किराया क्या है अब पूछते हों क्या किराया है अब तो अगर अर्दोई पहुंचाओ दोजार तीन हिजार रुपे महिने में किराया मिलता है और इस कमरे का किराया क्या है भगवान का भजाने और हाथों से दाना अपने शिवड़े का सम्मान बड़े बुजर्गों का सम्मान कि जिन्द की एकी किलाया का घर है एक ना एक दिन बड़ना पड़ेगा कि जिन्द की एकी किलाया का घर है एक ना एक दिन बड़ना पड़ेगा मौत जब तुझको आमाच देगी बैया श्यामू मौत जब तुझको आमाच देगी गल की बाहर निकल ना पड़ेगा रूठ जाएंगी जब तुमसे खुशिया कम कैसा चें में ढलना पड़ेगा जब मेरे पास पैसा नहीं होगा दन नहीं होगा जो पड़ता वो चला गया बाद में पच्टाने सो कोई फायदा नहीं होगा माराज गम आ जाएगी क्या करें पैसा तो बहुत मिला लेकिन मैंने खर्च नहीं कर पाया खर्च गरने वाले का दिल कोछ ओ रही होता है परदान जी नूठ जाएंगी जब तुम से खुशिया कम कैसा जे में डलना पड़ेगा बक्ती ऐसा भी आए गनादा कोई ऐसा दिन हो जाता है पूरे दिन भोजन नहीं प्राप्त होता है वो बक्त होता है खाना बन गया घर पे ठाली परोश करके आई भोन आ गया घर से भाग भड़े ये भी बक्ते ये भी या बक्ती ऐसा भी आए गनादा तुमको काटों पे चल्टा पड़ेगा जिन्दगी एक किराएं का घर है एक ना एक दिन बतलना पड़ेगा मौत जब तुझ का वाज देगी मौत जब तुमको वाज देगी घर के बाहर निकलना पड़ेगा और इसी बीच में जो अमारी रिकोर्डिंग हो रही है रादिकाय स्टूडियो की तरब से जो रिकोर्डिंग हो रही है कल पांच बज़े यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हैं और जो मदूर आवाज आप लोगों तक महुचाई जा रही है ये हमारे धुनियंत्र द्वारा क्रिष्णा साउन सर्विस ग्राम मक्त्यारपुर पोष्टदारा हर्दोई की तरफ से और योकारी कमचला है हमारे सोनपाल प्रदान्जी के याँ सोनपाल बर्मा प्रदान्जी ये बभुवापुर कचनारी की तरफ से जिनके द्वारा ये कारिकम चला है ऐसी हो जाएगी तेरी हालत गम के समझी में ड़लेना पड़ेगा गम किसी न किसी को जरूर हो जाती है कल लो भाईया मुनेंदर भाईया तुमें भी गम, हमें भी गम सभी को गम है कोई को अपने घर की गम, कोई को बेटा की गम, कुल पिता की गम कोई को बेन की गम, कोई भाईया की गम, कोई को अपने खेद की गम है अब कोई को किसी की गम, कोई को किसी की गम दुनिया में कोई गम से कम नहीं है ऐसी हो जाएगी तेरी हालत गम के साचे में ढलना पड़ेगा जया चोण कर अपनी उची हवेली चोण कर अपनी उची हवेली गर के बाहर निकलना पड़ेगा जिन्द की एक की लाएक घर है जिन्द की एक की लाएक घर है एक न एक दिन पदल न पड़ेगा और ये इस दुनिया के रिष्टे जब तल लग हमके साथ हैं जब तल लग जब तल लग हमारे शरीर में नम सांस पाप बेटे और भाई भती दे साथी हैं तेरे दीते जीते और इसी बीच में शिरी मान सोनपाल प्रदान जी ये नोटों के हार से स्वागत सम्मान करें परमात्मा हमेशा पूरे जीवन वर इनका स्वागत होना चाहिए ताली बजाएंगे सभी भक्त और इनी के सवजंग से हम यहां तक कहुँचें बड़े स्वाग की बात है जिस दर्वार में बेठे हो ये कोई साधार्ण दर्वार नहीं है पाप पेटे यरवाई भती जे साथी के तेरे दी ते जीते और इसी बीच में हमारे प्रदान जी की धर्म पतनी ज्यान वर्ती बर्मा जी यही प्रदान इन है हम लोग तो घरवालें के नवकर होते हैं इन्हीं के द्वारा ये पुष्पूं का आर अरपन हो रहा है और भगवाल में चाहूंगा इन्होंने नोटों के हार पहना है अबकी पंच वर्सी में सोने के हार जब पढ़ जाएं तो मान अच्छा होगा अब ये मेरा आशित बात है आने माले अगले समय में इसे से जादा वर्गर के जीत होगा ये मेरा बाता है बोली ब्रंदावन विहारी लाल की सच्चे दर्बार की और इसी बीच में हमारे सोनपाल प्रधान्दी ये बस्तरों का दान भी शाथ साथ में कर रहे हैं और रोजाना नोटों के हार भोलों के हार पहनाते चले आ रहे हैं बस्तरों कर रहे हैं और इतना प्रेम किया है जिसका कोई क्या बताएं और इसी बीच में हमारे ये प्रधान जी ग्यानमती बर्मा जी 101 रुपे से समात कर रहे हैं और कहना है पाप बेटे यर भाई बती जे उपर आजाओ और इसी वीचि में हमारे प्रधान जी उपरधान दोनों लोग सबी हमारे कलाकारों को ये गंचा से स्वागत संबन करें और पाप बेटे यर भाई बती जे साथी एं तेरे जीते अपने आगान से उठीना पड़ेगा अपनी जोगत से उठीना पड़ेगा और जो अमारे चिमटा पसंगती दे रहें वोई चिमटा माष्टन नहीं है ये हमारे परम सिसमुनेंग्र कुमार साथिरी इसमें चिमटा वाला नहीं आप आया एक्सिदंट होने के कारण तो मजबूरी में च्विटा बजा रहे हैं जिन्दी की एक की ना एक ज़दी है एक ना एक दिन पर धरने का हम पलेगा बोले ब्रंदावन विहरी लाल की जगधर पुरवा से गेरा रुपे और पुनई कचनारी से एक सो एक रुपे उमेश बासपुर से पत्पट ये एक सो एक रुपे और जगधपाल कचनारी से पत्चास रुपे पपु ये बाबुपर से बीश रुपे पुत्तुलाल कचनारी से एक सो एक रुपे दान हो रहे है और इसी बीच में जे हमारे कजाधर पुर की दरव से परधान जी अमित परधान जी जिनके लिए हमारे सोनपाल परधान जी पुष्पों को हार डाल करके स्वागा सम्मान किया है बहुत धनबा ताली बजा देंगे और ये हमारे राकेश प्रधान जी रहीम पुर की तरव से जिनका भी हमारे सोनपाल प्रधान जी ने बड़ा स्वागा सम्मान किया है और सोनपाल परधान जी बड़ा सम्मान किया है